नमस्कार मित्रों, GSHUMOUR पे आपका स्वागत है। आशा करता हूँ मैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और जैसा मैंने आपसे कमिटमेंट करा था कि GSHUMOUR पर हम एक बहुत ज़बरदस्त एक नई सीरीज़ लेके आने वाले हैं। इस वीडियो सीरीज़ में हम world mapping करने वाले हैं। इसमें यानी कि करेंगे हम पूरा वर्ल्ड टूर कर रहे होंगे। और इसमें जो हमारा काम करने की जो प्रणाली होगी वो ये होगी कि हम जो अपने सातों कॉन्टिनेंट्स हैं सभी कॉन्टिनेंट्स को उठाएंगे। जैसा अभी सबसे पहले हमने स्टार्ट करा है नॉर्थ अमेरिका से, तो हम नॉर्थ अमेरिका से स्टार्ट करेंगे। और अब जैसे हम पहले नॉर्थ अमेरिका कंप्लीट करेंगे, उसके बाद साउथ अमेरिका, उसके बाद हम एशिया, then हम अफ्रीका, और इस तरह से हम सारे अपने जो है कर रहे होंगे अपने सारे कॉन्टिनेंट्स को। अब हमने <clears throat> अगर हमने नॉर्थ अमेरिका अभी उठाया है तो नॉर्थ अमेरिका में सबसे पहले हम देखेंगे इस एक छोटे से वीडियो में कि नॉर्थ अमेरिका में जितने भी स्टेट्स हैं या फिर जल संधियां हैं उनके बारे में, ठीक है। तो जितनी जल संधियां उन सबके बारे में हम पढ़ रहे होंगे इस वाले वीडियो में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं नॉर्थ अमेरिका की जो स्टेट्स हैं, जल संधियों के बारे में आपको बता दूं तो जल संधि कुछ नहीं होता, सिंपल सा एक बहुत सकरा सा एक मार्ग होते हैं, एक सकरा सा रास्ता होते हैं, एक सकरी सी वाटर बॉडीज होती हैं इस तरीके की। जल संधियों का काम क्या है, मान लीजिए एक जल संधि इस तरह से जल संधि जा रही है बीच में होके, तो ये जो दो वाटर बड़ी वाटर बॉडीज होती हैं, इन दो बड़ी वाटर बॉडीज को ऐड करती है, इनको दो, दोनों को आपस में जोड़ती है। और दो जो लैंड होते हैं, मान लीजिए यहाँ ए नाम का लैंड है, यहाँ बी नाम का लैंड है, इन दोनों के बीच में होकर निकलती है। तो ये जो भू जो भूमि जो स्थान होता है, जो लैंड एरिया होता है, उन दो लैंड एरिया को अलग करती है और दो जो वाटर बॉडीज होती हैं, दो बड़ी वाटर बॉडीज को ये जोड़ती है। बेसिकली हमारा स्टेट का काम होता है ये, ठीक है। तो यहाँ हम आज अपना पहला देखते हैं, सारी स्टेट्स को हम बहुत जल्दी कवर कर लेंगे। इसमें मूव करते हैं हम अपने पहले स्टेट पर। तो यहाँ मैंने आपकी जो सहजता के लिए मैंने आपको जो स्लाइड में वीडियोस को इसमें लगाया है, यहाँ आपको पूरा ओवरऑल इस साइड आपको जो राइट में मिल जाएगा आपको पूरे उत्तरी अमेरिका का फोटो, और यहाँ पर जो जिस एरिया के बारे में आपको जूम करके बताऊंगा वो एरिया मैंने जूम करके यहाँ पर लगाया हुआ है। तो यहाँ पर सिंपली कुछ नहीं है, बहुत ज़्यादा है, बहुत हैवी एडिटिंग नहीं है, बहुत एज सच कोई एडिटर नहीं बैठा हुआ है यहाँ पर मेरे पास, इसलिए बहुत बेसिक चीज़ों के साथ मैं आपको यहाँ पे चीज़ें प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो यहाँ पर सिंपल सा बस मैप के फोटोज हैं, वही मैंने आपके सामने रखे हुए हैं, उन्हीं को जैसे हम पढ़ते हैं वैसे ही मैं आपको सिंपल सा दिखाने वाला हूँ। इससे पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपके पास एटलस नहीं है तो प्लीज़ आपके पास एटलस ज़रूर होना चाहिए। जो पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ आप उनको नोट डाउन ज़रूर कर लें, सो that आप उनको बार बार रिवीजन कर सकें, क्योंकि यहाँ जो एक एक पॉइंट होने वाला है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले जब हम स्ट्रेट में चलेंगे तो देखो हमारा बेसिकली चलने का चलने का जो कुछ भी होगा, हमारा चलने का फॉर्मूला ये होगा कि हम यहाँ से नॉर्थ ईस्ट से स्टार्ट करेंगे और ऐसे करते हुए, ऐसे मूव करते हुए, हम ऐसे पॉइंट में मूव करते हुए और इस तरह से वेस्ट में आके इस तरह परिक्रमा लगा के एक तरीके से इस तरह से हम अपनी चीज़ों को यहाँ पर कवर कर रहे होंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे अपनी हडसन जल संधि की। तो जो हमारी हडसल हडसन जो जल संधि है ये हमें मिलेगी जहां पर ग्रीनलैंड है, ये यहाँ पर ग्रीनलैंड मिल जाएगा, यहाँ पर हडसन जो बे मिल जाएगी। ऑलमोस्ट मैं आपको बड़े मैप में पहले यहाँ पर बता दूं, आप ध्यान से अगर देखें तो यहाँ पर आपको हडसन स्ट्रेट मिल जाएगी। यहीं पर यही ये वाला जो एरिया है, इसी वाले एरिया को जूम करके मैंने आपके लिए यहाँ पर प्रोवाइड करा कराया हुआ है।
तो अगर हम हडसन स्ट्रेट की हम बात करेंगे तो हडसन स्ट्रेट आपको मिलेगा यहाँ, ये रहा हमारा हडसन स्ट्रेट। स्ट्रेट का जैसे मैंने आपको बताया एक पतला सकरा जलमार्ग होता है जो दो बड़े वाटर बॉडीज को जोड़ता है। तो हडसन स्ट्रेट की लोकेशन आपने यहाँ देख लिया, आप अपने मैप में इसको लोकेट कर लेंगे। अब जब हम इसको देखेंगे भाई ये कौन कौन सी दो बड़ी वाटर बॉडीज को जोड़, जोड़ रहा है, तो ये जो जोड़ेगा हमारा इस साइड में हो जाएगा हडसन बे, ये हडसन बे को और हमारा जो इधर से लेब्राडोर जो सागर है इन दोनों को ये जोड़ रहा होगा, ठीक है। तो ये दो वाटर बॉडीज हैं, इन दोनों वाटर बॉडीज को तो ये जोड़ रहा होगा। अब हम हमने ये भी बोला था कि भाई ये जो हमारी स्ट्रेट होती है, जो जल संधि होती है, वो जो दो स्थल मार्ग होते हैं, स्थल जो यानी दो लैंड होते हैं, उन दो लैंड को अलग भी कर रहा होता है। तो देखते हैं ना, यहाँ पर हमारी हडसन स्ट्रेट है, तो यहाँ पर उत्तर में हमारा बैफिन आइलैंड, ये जो बैफिन आइलैंड है, बैफिन द्वीप को जो कनाडा का ओंगावा पेनिनसुला है, इस ओंगावा जो पेनिनसुला है, ओंगावा प्रायद्वीप जिसे हम हिंदी में बोलते हैं, इस ओंगावा प्रायद्वीप को जो है बैफिन आइलैंड से अलग करती है हमारी हडसन स्ट्रेट। तो चारों तरफ की चीजें हमने देख ली हडसन स्ट्रेट की, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में कई बार पूछा जाता है। तो इसी तरह सारी स्टेट्स होंगी, सारे पॉइंट्स होंगे, हम एक एक करके उन सबको देख रहे होंगे, ठीक है। पहला हमने कर लिया हमारा हडसन स्ट्रेट, दूसरा हम मूव करेंगे, दूसरे पे मूव कर रहे हैं हम हमारा डेविस जल संधि पे। डेविस स्ट्रेट की हम बात कर रहे होंगे, तो वही पहले हमारा जो बड़ा मैप है मैं आपको वहां ले जाने की कोशिश करूंगा डेविस जल संधि की। तो अभी जो हम जहां बात कर रहे थे तो ये ये है हमारा बैफिन आइलैंड, बैफिन बे है, और यहाँ मिल जाएगी हमें बड़े मैप में अगर हम देखेंगे पूरी उत्तरी अमेरिका के इस साइड में, तो यहाँ मिल जाएगी हमें जो है हमारी डेविस जल संधि। अगर मैं आपको यहाँ जूमिंग वाले जो मैप है यहाँ पर दिखाऊं तो डेविस जल संधि हमको यहाँ पर मिल जाएगी, ये रही आपकी डेविस स्ट्रेट। अब भाई हम देख लेते हैं कि कौन से दो बड़े वाटर जो बॉडीज हैं उनको ये जोड़ रही है। तो इस साइड में उत्तर में हो जाएगा बैफिन की खाड़ी और इस साइड में दक्षिण में हो जाएगा लेब्राडोर का सी। ये इन दोनों को जो है इन दोनों को जोड़ रही है, बैफिन की खाड़ी को लेब्राडोर सागर से इनसे जोड़ती है। अब दो लैंड हैं, उन दो लैंड को कौन कौन से को अलग करें तो देख लेंगे पश्चिम में और पूरब में। तो पश्चिम में जो बैफिन आइलैंड है, बैफिन द्वीप को ये ग्रीनलैंड जो कि आपको बहुत बड़ा दिख रहा है, इस ग्रीनलैंड से अलग करती है। तो यहाँ पर हमने डेविस स्ट्रेट को देख लिया। सिंपल सा आप जब कोई स्ट्रेट पढ़ेंगे तो ध्यान रखना है किन दो वाटर बॉडीज को ये जोड़ रही है, किन दो वाटर जो लैंड है किन दो लैंड को ये अलग कर रही है। तो डेविस स्ट्रेट देख लिया, बैफिन बे और लेब्राडोर सागर, इन दोनों को ये जोड़ती है। ग्रीनलैंड और बैफिन आइलैंड इन दोनों को ये अलग करती है या फिर दूर रखती है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी जो मैंने बड़ा मैप था यहाँ पर भी मैंने आपको लोकेशन बता दी, सो that आपको एग्जैक्टली अपने मैप में ढूंढने में, लोकेट करने में आसानी हो जाए। तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप जो अपना मैप है अपने मैप को पास में रखेंगे, अपने वहीं से चीजों को जो है मार्क करते रहेंगे। चलिए अगला जल संधि देखेंगे हम। अगले जल संधि की बात करें, तीसरा जल संधि जो आएगा हमारा आएगा बेली आइलैंड, इसके बारे में बात करेंगे। तो अगर हम बेली आइलैंड जल संधि के बारे में बात करें तो देख लेते हैं हमारा तीसरा जो बेली आइलैंड आएगा। तो दो डेविस जल संधि और हमारा हडसन जल संधि हो चुके हैं। बेली आइलैंड को हम देख संधि के बारे में बात कर रहे थे तो ढूंढ लेते हैं हम बेली आइलैंड जल संधि कहाँ है। देखिए ये जो है हमारा पूरा उत्तरी अमेरिका का वाला एरिया है, पूरा नॉर्थ अमेरिका का पूरा बड़ा मैप है। तो इसमें जब जाएंगे हम न्यू फाउंडलैंड के समथिंग पास में जाएंगे तो न्यू फाउंडलैंड के समय ये जो वाला कॉर्नर वाला ये एरिया है, यहाँ पर जो आपको थोड़ा सा वाटर बॉडी दिख रहा है, यहाँ पर मिलेगा हमें स्टेट ऑफ बेली आइलैंड, ठीक है। तो अगर हमको जूम वाले मैप में देखें तो यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका का जो आपका ईस्टर्न वाला जूम है ये रहा यहाँ पर, ये जो केप सेंट चार्ल्स है ना, इसी के पास में ये बहुत पतला सा सकरा सा जो एरिया है स्टेट ऑफ बेली आइलैंड, ये वाला एरिया मिल जाएगा आपको स्टेट ऑफ बेली आइलैंड। अब हम करेंगे कहेंगे कि भाई ये कौन कौन सी जो मतलब दो वाटर बॉडीज हैं उनको जोड़ेगा। तो ये लेब्राडोर सागर को सेंट लॉरेंस की खाड़ी से जोड़ता है। तो यहाँ पर हम देख लेंगे Saint Lawrence, Gulf of Saint Lawrence ये रही हमारी गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस, और लेब्राडोर सागर हमारा ये रहा। अब भाई हमने दिए तो देख लिया दो वाटर बॉडीज को ये जोड़ रहा है। अब ये भी देख लेते हैं कि ये किन किन दो जो लैंड है उन दो लैंड को अलग करता है। तो ये जो बेली आइलैंड जल, जल संधि है ये न्यू फाउंडलैंड को कनाडा के लेब्राडोर प्रायद्वीप से अलग करता है। तो न्यू फाउंडलैंड ये रहा हमारा न्यू फाउंडलैंड जो है, और न्यू फाउंडलैंड को कनाडा का जो लेब्राडोर प्रायद्वीप है, लेब्राडोर प्रायद्वीप ये रहा हमारा लेब्राडोर प्रायद्वीप, इन दोनों को अलग कर रहा है। देखा ना सकरा सा मार्ग है और ये दो यहाँ से बिल्कुल पतला सा वाटर बॉडीज आ रहा है, तो ये यहाँ से इन दोनों को जोड़ेगा गल्फ ऑफ सेंट लॉरेंस को। और यहाँ हम देखेंगे तो ये जो हमारा यहाँ लेब्राडोर का सागर है ये इन दोनों को जोड़ रहा होगा और इन दोनों को यहाँ पर ये अलग कर रहा होगा। इसी तरह से हम सारे स्टेट्स की क्वालिटी देख रहे होंगे। अगले हम देखेंगे फ्लोरिडा की जल संधि, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस भी हमसे पूछे जाते हैं। फ्लोरिडा की जल संधि को मैं आपको बताऊं, बड़े मैप में जब हम जाएंगे तो मैंने जैसे बताया था ना कि उत्तर से दक्षिण की साइड हम ऐसे नीचे की तरफ मूव करते हुए आएंगे, तो यहाँ पर ये जो लटका हुआ एरिया है इसको बोलेंगे हम फ्लोरिडा। यहाँ पर हमें मिलेगा फ्लोरिडा, ये जो एरिया मिल रहा है। अब हमें फ्लोरिडा की स्ट्रीट को देखें तो ये वाला जो एरिया है, यहाँ पर ये जो लिखा हुआ दिख रहा है आपको, यहाँ मिलेगा आपको फ्लोरिडा स्ट्रीट, ठीक है। इसको मैंने जूम करके यहाँ पर आपके लिए लगाया हुआ है, तो आप यहाँ देख लेंगे ये लिखा हुआ है यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ फ्लोरिडा, ठीक है। फ्लोरिडा की जल संधि को यहाँ पे दिखाया हुआ है। तो फ्लोरिडा जल संधि में आप यहाँ देखेंगे, अब हम देख लेते हैं ये किस किस को जो है जोड़ता है। तो अगर इसके बारे में बात करें तो जो फ्लोरिडा जल संधि हमारा, ये उत्तरी अटलांटिक महासागर को मैक्सिको की खाड़ी से जोड़ता है, ठीक है। तो ये देखो हमारा नॉर्थ अटलांटिक महासागर, जिसका का सारगैसो हिस्सा का जो, जो सारगैसो हिस्सा है, ये नॉर्थ अटलांटिक सी का ही पार्ट है। और इसकी बात करें हम, ये जोड़, ये किसको किससे जोड़ रहा है, तो जो मैक्सिको की खाड़ी है, आप थोड़ा सा पश्चिम में जाएंगे, अगर यहाँ देखें यहाँ तो, तो इधर आपको मैक्सिको की खाड़ी मिल रही होगी, ये जो आपको लिखा दिख रहा होगा गल्फ ऑफ मैक्सिको। तो ये जो फ्लो, जो सारगेसो सागर यानी कि जो नॉर्थ अटलांटिक सागर का हिस्सा है, ये इन दोनों को जोड़ता है। अब हम बात करेंगे भाई लैंड ऐसे कौन कौन से जिनको ये दोनों दो लैंड हैं जिनको अलग कर रहा होगा। तो ये जो फ्लोरिडा प्रायद्वीप है, यानी कि ये जो लटका हुआ हिस्सा दिखेगा ना आपको, इसे बोलते हैं फ्लोरिडा पेनिनसुला। तो ये फ्लोरिडा जो प्रायद्वीप है इसको क्यूबा से अलग करता है, जिसमें ये रहा क्यूबा, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखें तो ये रहा यहाँ पर क्यूबा और यहाँ पर ये रहा हमारा जो फ्लोरिडा, इन दोनों के बीच में है हमारा कौन सा फ्लोरिडा स्ट्रेट। इस तरह से हमने फ्लोरिडा जल संधि इसके बारे में भी सारी चीजें देख ली। अब चलेंगे आगे, मूव करेंगे हम अपने युकाटान चैनल पे, ठीक है। युकाटान चैनल की बात करेंगे तो फ्लोरिडा जो हमारी जल संधि है और चैनल, उन दोनों का ऑलमोस्ट एक ही काम होता है, जो चैनल होते हैं उसी तरह से हमारा ये युकाटान चैनल है। अगर मैं इसकी आपको बात करूं तो अगर इसको मैं आपको बड़े मैप में दिखाऊं युकाटान चैनल को, तो युकाटान चैनल आपको मिल जाएगा। यहाँ पर ये कंडीशन है जो फ्लोरिडा भी हमने देखा था ना, इसी के जस्ट थोड़ा सा साउथ में हम देखेंगे तो युकाटान चैनल हमें यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बड़े में दिखाऊं तो युकाटान चैनल आपको बड़ी जो जूम इन एरिया वाला होगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। युकाटान चैनल ये रहा आपके सामने। अगर इसको मैं बताऊं तो आपको ये मैक्सिको को युकाटान प्रायद्वीप जो ये है, मैक्सिको के युकाटान प्रायद्वीप को क्यूबा से अलग करता है। तो अलग करने की बात होगी तो ये रहा हमारा ईस्ट में क्यूबा और यहाँ पर युकाटान जो प्रायद्वीप है, पेनिनसुलर है, ये इसको इन दोनों को अलग करेगा। बात करें अगर ये किस किस वाटर बड़ी वाटर बॉडीज को जोड़ेंगे तो ये गल्फ ऑफ मैक्सिको है, उससे कैरिबियन सागर को जोड़ेगा, ठीक है। यानी ये चैनल बनाया, यानी इन दो वाटर बड़ी वाटर बॉडीज को युकाटान चैनल के द्वारा जोड़ दिया गया। किस किस को, पूर्व में कैरिबियन सागर और पश्चिम में गल्फ ऑफ मैक्सिको। तो इस तरह से आप साथ ही साथ में ही जो है अपनी मार्किंग करते चलेंगे अपने मैप पे, और सो that आपको चीजें अच्छे से याद रहे। अब द मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है नेक्स्ट हमारा पनामा कैनाल। पनामा नहर के बारे में अगर हम देखें तो ये जो हमारा उत्तरी अमेरिका और जो मध्य अमेरिका का यहाँ पर ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट पर यहाँ मिलता है हमें, ये अगर मैप में आप यहाँ पर देख पा रहे हो तो यहाँ पर मिलता है हमें पनामा कैनाल, जो कि यहाँ पर ये लोकेटेड आपको लिखा हुआ दिख भी जाएगा। अब हम देखेंगे तो ये ऊपर तो हो गया हमारा नॉर्थ अमेरिका, यहाँ हो गया हमारा साउथ अमेरिका। जब अगर पनामा कैनाल जब तक स्टार्ट नहीं हुई थी तब से अगर हम यहाँ आने जाने का रूट देखें तो पहले ऐसे करके हम पूरे साउथ अमेरिका का केप हॉर्न जो रूट है इससे पूरा ऐसे चक्कर लगा के हम इस साइड में आते थे, जो हमारे जो पश्चिमी नॉर्थ अमेरिका का जो पश्चिमी जो कोस्टल एरिया है यहाँ पर। लेकिन या जो पनामा कैनाल है, पनामा नहर बनने के बाद जो व्यापारिक मार्ग है वो बहुत ही इजी हो गया। पहले जो हम चक्कर लगा के आते थे ये सोलह हजार माइल्स वाला जो एरिया होता था, इतना ज्यादा ट्रेवल करना पड़ता था। लेकिन कैनाल के बनने के बाद ये ऑलमोस्ट बन के रह गया, आधा आधा देखेंगे तो आठ हजार माइल्स ये बन के रह गया। और यहाँ से जब हम सीधा मूव करेंगे तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में ये हमारा पनामा कैनाल के द्वारा हम इस तरह से मूव कर सकते हैं। यानी कि नॉर्थ अमेरिका के जो पूर्वी हिस्से हैं उनसे अगर पश्चिमी हिस्से को आना है तो हम पनामा कैनाल का भी यूज करेंगे। हम पनामा कैनाल के बारे में यहाँ पर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट देख चुके होंगे, ठीक है। चलिए अगर हम नेक्स्ट हमारा पॉइंट की बात करेंगे तो नेक्स्ट आएगा हमारा स्ट्रेट जुआन डी फूका स्ट्रेट, ठीक है, जो आपको यहाँ पे लिखा मिल जाएगा जुआन डी फूका स्ट्रेट। अब जैसा मैंने आपको बताया था हम ईस्ट से घूम के आ चुके हैं, ईस्ट की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कैनाल्स है उनको घूम के आके देख चुके हैं। यहाँ पर हमें हमारा ये हमने ये को भी देखने को मिला हमें जब पनामा कैनाल था। अब हम पश्चिम की ओर परिक्रमा करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और पश्चिम की ओर परिक्रमा करते हुए हम ऑलमोस्ट पहुंच गए यहाँ पर जो पैसिफिक ओशियन लिखा हुआ है, यही वाला एरिया यहाँ पर मिलेगा हमें जुआन डी फूका जो नाम का हमारा स्ट्रेट है, ठीक है। इसको यहाँ एग्जैक्टली यहीं पर ये मिलने वाला है। इसको मैंने यहाँ पर थोड़ा सा जो हमने इसको लगाया हुआ है जूम करके, तो ये रहा हमारा स्ट्रेट ऑफ जुआन डी फूका, ये आपको मिल जाएगा यहाँ पर जो केप फ्लैटरी है इसके पास में आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पर अगर बात करें जुआन डी फूका स्ट्रेट के बारे में तो ये वैंकूवर द्वीप को कनाडा से अलग करता है। तो ये आप देख रहे हैं ना हल्का सा ये जो वाला ये जो वाला एरिया है ये है वैंकूवर आइलैंड और ये है मेनलैंड कनाडा। तो ये जो वैंकूवर आइलैंड है और ये जो आप यहाँ देखेंगे जो यहाँ तो ये तो रहा वैंकूवर आइलैंड और यहाँ पर ये जो सकरा पानी वाला एरिया दिख रहा है और यहाँ पर मेनलैंड देखेंगे आप कनाडा। तो ये स्ट्रेट ऑफ जुआन डी फूका ये इन दोनों लैंड है, इन दोनों को अलग करता है। जब अगर हम इसकी इसके बारे में बात करें तो ये अगर जो वैंकूवर आइलैंड वाला एरिया है जुआन डी फूका जो स्टेटस के बारे में बात करें तो ये प्रशांत महासागर एक बहुत ही महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग भी हो जाता है यहाँ पर, ओके, समुद्री जो मार्ग भी बनता है एक, ठीक है। तो जुआन डी फूका के बारे में इतना काफी है, इतना ही इसके बारे में इंपॉर्टेंट है। अगला अगर सबसे इंपॉर्टेंट जो बच रहा है इसमें नॉर्थ अमेरिका के जो स्टेट्स हैं उनमें बच रहा है तो वो है बियरिंग स्ट्रेट। सबसे इंपॉर्टेंट है बियरिंग स्ट्रेट के बारे में हम बात करें तो बेरिंग स्ट्रेट मिल जाएगा हमें नॉर्थ अमेरिका जो, और इधर से हम बात करेंगे रशिया की, तो जो नॉर्थ अमेरिका और ये जो हमारा साइबेरिया वाला पार्ट है, रूस का जो वाला एरिया होगा, यानी कि जो एशिया का, हम ये भी बोल सकते हैं कि जो यानी इधर तो हो गया नॉर्थ अमेरिका और इधर हो जाएगा कौन सा, एशिया वाला पार्ट आ जाएगा। तो नॉर्थ अमेरिका और एशिया, इन दोनों को, इन दोनों के बीच में हमको कौन मिलेगा, जो हमारा बेरिंग स्ट्रेट है, ठीक है। यहाँ पर मिलेगा हमें ये जो वाला पार्ट है जो बेरिंग स्ट्रेट, ठीक, ये बेरिंग स्ट्रेट है, यानी कि ये नॉर्थ अमेरिका और इधर हो गया एशिया, इन दोनों के बीच में स्थित है। और यहाँ देखेंगे अलास्का का जो यूएस वाला एरिया है इससे और इधर से रशिया का जो साइबेरिया वाला एरिया है इससे, इन दोनों को अलग करता है। अब दो लैंड को अलग करने की तो हम ने बात कर ली, अब बेरिंग स्ट्रेट जोड़ेगा किस किस को, किस किस को ऐड करेगा, तो हम देखेंगे यहाँ पर मिलेगा हमारा बेरिंग सागर, और ऊपर देखेंगे हम तो यहाँ पर बेरिंग सागर मिलेगा। देखो यहाँ पर बेरिंग स्ट्रेट है तो यहाँ पर बेरिंग सागर मिल जाएगा, और इधर मिल जाएगा हमें कौन सा, इधर, इधर मिल जाएगा हमें आर्कटिक सागर मिल जाएगा, ठीक है। तो जो आर, बेरिंग सागर को आर्कटिक महासागर का जो ब्यूफोर्ट सी है यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा हमें ब्यूफोर्ट सी, ठीक है। तो जो ब्यूफोर्ट सी किसका हिस्सा है, ये आर्कटिक जो सागर है उसका हिस्सा है, ठीक है। यहाँ देखेंगे ना बड़े मैप में आप यहाँ से देख सकते हैं आर्कटिक ओशियन यहाँ पर है, और आर्कटिक ओशियन में ही ये ब्यूफोर्ट सी यहाँ ये इसका हिस्सा है। तो ये जो यहाँ पर बेरिंग स्ट्रेट है, ये बेरिंग सी को इससे ब्यूफोर्ट सी से इससे यहाँ पे जोड़ता है। यहाँ पर इसका थोड़ा जूम इन जो है मैप मैंने आपके सामने लगाया हुआ है, ठीक। तो ये इस तरह से हमने देखा यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी स्ट्रेट हो सकते थे नॉर्थ अमेरिका में, वो एक छोटे से वीडियो के माध्यम से मैंने आपको एक्जैक्टली बताया। आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि जो चीजें मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको चीजें समझ में आ रही हैं कि नहीं। बाकी हाँ, इन सब का जो कंटेंट है इसके रिगार्डिंग मैं आपको कुछ जो सीक्रेट मैसेज होते हैं उनके थ्रू ही मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर ही सारी चीजें बताता हूँ कि भाई कंटेंट कहाँ से है, कैसे कहाँ से आया, कैसे इनको जनरेट करा जा रहा है। सारी चीजें यूट्यूब पर नहीं बताई जा सकती, इसलिए आप जो टेलीग्राम चैनल है उसको जरूर ज्वाइन कर लें। इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स भी वहाँ पर जो शेयर करी जाती हैं, जो हमारे द्वारा इनिशिएटिव चलाए जा रहे होते हैं। तो इस तरह जो बेस्ट कंटेंट हो सकता है मार्केट का, जो हम जो हमारा मैपिंग के बारे में, तो इस तरह से हम सारे पूरे वर्ल्ड की मैपिंग को छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से कर रहे होंगे। आपसे रिक्वेस्ट है, आपको अगर चीजें पसंद आ रही हैं तो प्लीज gshumour को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगले वीडियो में।